नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है हिमांशु और स्वागत करता हूं आपका इस नई वीडियो में। दोस्तों Ableton Live 11 में हमको MPE की सपोर्ट अब देखने को मिल चुकी है, लेकिन अभी तक काफ़ी लोगों के मन में ये डाउट आता है कि हम Swam engine जो कि MPE सपोर्टेबल plugins में नंबर वन आता है, उसके प्रोडक्ट्स को किस तरीके से यूज़ करें, कंट्रोल करें हमारे कंट्रोलर से और एडिट करें अभी जो MPE support आई है Ableton Live की उसके साथ। तो अभी तक मैंने इसका YouTube पर और Google पर अलग अलग लैंग्वेज पर मैंने सर्च किया है, इसके बारे में कोई भी फोरम में अभी कुछ भी नहीं देखने को मिल रहा है। लेकिन फिर आखिर थकार के फिर मैंने ही कोशिश करी और मेरे को इसका सॉल्यूशन मिल चुका है। तो ये अभी मेरे को होपफुली मैं ही पहली वीडियो बना रहा हूँ जो MPE support के बारे में किस तरीके से वर्क करना है ये बता रही है। तो अभी हमें करना क्या है, देखो मैंने किया क्या हुआ है मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर जूम करके यहाँ पर मैंने एक मिडी क्लिप को प्ले किया हुआ है जिसको मैं एक बार आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर जब आप यहाँ से इस MPE वाली टैब में आते हो तो आपको दिखता है यहाँ पर मैंने कुछ पिच बैंड बनाई हुई है, है ना, कुछ इस तरीके की मैं पिच बैंड चाहता हूँ, ये मैंने इस तरीके की बनाई हुई है। अगर आपके पास मिडी कंट्रोलर है तो आपकी ये अपने आप ही आप बना लोगे, एक्सप्रेस जो आप प्ले करते हो उंगलियों से उस तरीके से आप बना लोगे, आपकी बन जाएंगी। और यहाँ पर स्लाइडिंग को देखते हैं तो स्लाइडिंग की मेरी कुछ इस तरीके की मैंने बनाई है, तो ये मैंने एडिट करी है, है ना। बाकी आप चाहो तो जो आपकी कंट्रोलर है उससे आप प्ले कर लोगे। लेकिन अभी हम एक बार Swam engine को इसके ऊपर ओपन करके देखते हैं तो हमको परेशानी लगेगी कि Swam engine अभी वर्क ही नहीं करेगा इनके अकॉर्डिंग। तो मैंने जैसे ड्रैग किया ये, है ना, और अभी ओपन हो रहा है Swam engine, ये हो गया। तो अभी देखो एक तो इसमें एक्सप्रेशन कंट्रोल कंट्रोलर मेरे को मूव करना पड़ेगा, उसके बाद ही ये स्टार्ट होगा साउंड। एक बार मैं आपको इसको प्ले करके दिखाता हूँ तो देखना इसमें साउंड आ रहा है क्या। तो देखो इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा है, है ना। वो इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि एक्सप्रेशन कंट्रोल है, वो कंट्रोलर है वो हमने मूव ही नहीं किया है, है ना। या तो मेरे को ऑटोमेशन क्लिप बनानी चाहिए सी सी इलेवन की, उसको मूव करना चाहिए, तो नहीं हो रहा है कुछ भी, है ना। और यहाँ पर हमने जो क्लिप बनाई थी वो भी कंट्रोल नहीं कर रही है, पिच बेंडिंग भी नहीं हो रही है, साउंड ही नहीं आ रहा, पिच बेंडिंग तो बात की बात है। तो देखो हो क्या रहा है कि हमें स्लाइड को कनेक्ट करना पड़ेगा एक्सप्रेशन के साथ Swam engine के, है ना, और पिच बेंड को भी हमें कनेक्ट करना पड़ेगा। अब वो कैसे करना है मैं आपको वो बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको ओपन करना है मिडी इफेक्ट्स, और मिडी इफेक्ट्स में आपको मिलेगा MPE control, है ना। इसको आपको ड्रैग करना है इधर Swam engine के आगे। अब Swam engine के आगे ये आ चुका है। यहाँ पर आपको क्या वर्क करना है, यहाँ पर आपको जाना है और इस एरो इस एरो वाले मार्क पर जाना है। यहाँ पर आपको स्लाइडिंग को एक्टिवेट करना है और पिच बैंड को एक्टिवेट करना है। अब आप यहाँ पर देखो कि पिच बैंड का तो काम हो गया हमारा, नोट पिच बैंड से पिच बैंड पर चला जाएगा, है ना।
और स्लाइडिंग है वो मॉड्यूलेशन व्हील पर जा रही है। मतलब हमको जो एक्सप्रेशन वाला जो कंट्रोल है उसको हमें मॉड्यूलेशन व्हील पर असाइन करना है, ये ध्यान रखना। अभी हमको पिच बैंड में भी यहाँ पर एक काम करना पड़ेगा, रेंज है वो बराबर करनी पड़ेगी। वो रेंज हमको यहाँ पर जाकर फोर रेशो वन की करनी है, ये आप ध्यान रखना। फोर रेशो वन पर ही ये काम कर रहा है अभी। और अभी ऊपर जाकर यहाँ पर जो पिच बैंड की रेंज है उसको मेरे को ट्वेल्व कर देना है। तो ये मेरे पर बड़ी मुश्किल से होती है सेट, तो अभी मैंने ट्वेल्व यहाँ पर कर दिया। और पिच बैंड पिच डाउन और अप और डाउन की रेंज है वो मेरे को ट्वेल्व कर देना है। ड्रैग करने का ही खेल है पूरा, बस देखो ये ट्वेल्व हो चुकी है। ठीक है, अब मैंने यहाँ पर ये कर दिया। अब हम ऑप्शंस पर जाते हैं और यहाँ पर हमको मिडी मैप पर जाना है। यहाँ पर मिडी मैप में जब हम जाते हैं, देखो एक और बार बता देता हूँ जूम करके, ऑप्शन पर गए और मिडी मैप पर गए तो यहाँ पर एक्सप्रेशन है वो सी सी इलेवन से कंट्रोल हो रहा है, लेकिन हमारा जो मॉड्यूलेशन है ना, मॉड्यूलेशन व्हील कंट्रोल करता है सी सी वन को, लेकिन यहाँ पर सी सी वन मतलब वाइब्रेटो डेप्थ है वो कंट्रोल हो रही है। तो हमको वाइब्रेटो डेप्थ अभी कंट्रोल नहीं करनी है, हम चाहते हैं कि वाइब्रेटो डेप्थ को इलेवन मिल जाए और एक्सप्रेशन को वन मिल जाए। ठीक है, तो मैंने ये कर दिया। अभी होगा क्या कि जो वन पर मतलब मॉड्यूलेशन व्हील है, है ना, स्लाइडिंग से जो वैल्यू आ रही है वो मॉड्यूलेशन व्हील पर आ रही है, मतलब सी सी वन पर आ रही है, और सी सी वन कंट्रोल कर रहा है एक्सप्रेशन को। तो अभी हमारा होपफुली ये वर्क करना चाहिए। मैं एक बार आपको प्ले करके दिखाता हूँ और चेक करते हैं अभी इसको। तो देखो ये काम करने लग गया ना। अब सबसे बढ़िया बात मेरे को क्या लगती है MPE की, कि यहाँ पर आप जूम करके देखें तो यहाँ पर ये जो नोट्स हैं इनके बीच में मैंने बेंडिंग्स बनाई हुई हैं। आप इन्हें खुद कंट्रोल कर सकते हो कि कितना आपको बेंड करना है। एफ एल स्टूडियो में भी अभी इस तरीके से आप बेंड नहीं कर सकते हो। जैसे मैं ये चाहता था कि इस नोट से ये ऊपर उठता हुआ आए यहाँ पर। अब जैसे मैं ये चाहता हूँ कि बीच में यहाँ पर मैं कुछ चेंज करना चाह रहा हूँ, जैसे मैं यहाँ पर एक ऑटोमेशन क्लिप बना लेता हूँ, तो आपको क्या है कि ऑल्ट दबा के बनाओगे, आप मूव करोगे अप डाउन, तो आपकी देखो ऑल्ट दबा के करोगे तो ये बिल्कुल एक जो नोट टू नोट जाएगी, है ना, plus one plus two plus three आ रहा है। और ऑल्ट को छोड़ दोगे तो ये आपके फ्री होके मूव करेगी। और ऐसे ही अगर आप शिफ्ट दबाओगे तो आपकी एक सीधी लाइन में ही अप डाउन मूव करेगी। तो देखो ये शिफ्ट दबाने पर कर रही है। तो मैं ऑल्ट को ज़्यादा यूज़ करता हूँ, तो ऑल्ट को जैसे मैंने कर लिया, और जैसे मैं इसको जूम कर लेता हूँ यहाँ से, ये मैंने जूम कर लिया इस तरीके से, और मैं इसी नोट के अंदर थोड़ा सा इनकी बेंडिंग्स चाहता हूँ इस तरीके से, तो मैं इनको इस तरीके से कंट्रोल भी कर सकता हूँ। अब जैसे मैं यहाँ पर ऑल्ट दबा देता हूँ जिससे जीरो पर आ जाए, तो ये मेरे को शानदार लगता है फंक्शन इस तरीके से। पिच बैंड भी आ गई। और अब मैं आपको जूम आउट करके दिखाता हूँ और इसको एक बार हम प्ले करके देखते हैं दोबारा।
अब आप चाहो तो जो ये स्लाइडिंग है इसकी वैल्यू भी आप चेंज कर सकते हो। यहाँ से मैं जैसे मैं ये चाह रहा हूँ कि थोड़ा सा मेरे को यहाँ पर इस तरीके से डाउन मिले, और यहाँ पर भी मैं जैसे चाह रहा हूँ कि इसमें कर्व मिले मेरे को, तो मैंने ऑल्ट दबा रखा है अभी, ऑल्ट से कर्व मिल रहा है मेरे को। और इस तरीके से अभी मैंने ये सेट किया हुआ है। अब मैं इसको, इसको एक बार प्ले करके देखता हूँ। तो इस तरीके से मैं कंट्रोल कर सकता हूँ, मेरा मिडी कंट्रोल भी कनेक्ट हो जाएगा स्वैम इंजन से, और इस तरीके से मैं एडिट भी कर सकता हूँ सभी चीज़ों को। I hope दोस्तों आपको आज की वीडियो हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको मेरा काम अच्छा लगता है तो मेरी वीडियोस को शेयर किया कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। आप चाहे व्हाट्सएप पर हो, Facebook पर हो, आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करो वीडियोस, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ेंगे। तो मैं 5000 सब्सक्राइबर अब पहुंचने वाला हूं, आप लोगों की मदद के बिना नहीं पहुंच सकता हूं। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Take care, bye bye.